हेलो स्टूडेंट, ये क्वेश्चन आपका LAMIS THEOREM के टॉपिक से है। अगर आपको इस टॉपिक को ब्रीफली पढ़ना है तो उसके लिए मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से भी आज आप इस टॉपिक को पढ़ सकते हैं। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, सी फिगर, यहाँ पे हमें ये फिगर गिवन है। A mass of 6 kg is suspended by a rope of length 2 meter from the ceiling. देखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक सीलिंग है, एक 2 मीटर लॉन्ग रोप है और उस रोप में जो है एक मास क्या कर रहा है, सस्पेंड कर रहा है। इस तरीके से ये सस्पेंड कर रहा है, ठीक है। ये मास, ये फिगर तो मैंने बनाया है, लेकिन ये वाला फिगर आपको गिवन है, ठीक है। अब देखो क्या हो रहा है, ए मास ऑफ 6 kg, ये जो ब्लॉक है इसका मास कितना दे रखा है, 6 kg दे रखा है। Is suspended by rope of length 2 metre, इसका जो लेंथ दे रखा है, इस रोप का लेंथ 2 मीटर है। ये जो है फ्रॉम द सीलिंग, ये सीलिंग से बंद रखा है यहाँ से, ठीक है। अब देखो आगे क्या हुआ, a force of 50 newton in the horizontal direction is applied at the mid point P of the rope. ये जो रोप है, इस रोप का मिड पॉइंट यहाँ पे पी है, इस पॉइंट पे क्या किया जा रहा है, एक 50 न्यूटन का फोर्स जो है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में अप्लाई किया जा रहा है, ठीक है। तो ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में 50 न्यूटन का फोर्स अप्लाई किया जा रहा है। अब देखो अगर मैं इस पॉइंट पे 50 न्यूटन का फोर्स लगाऊंगा तो ये पॉइंट क्या करने लगेगा, मूव करने लगेगा। तो देखो ये पॉइंट जब मैं इस, इस डायरेक्शन में फोर्स लगाऊंगा तो पहले ये रस्सी इस तरीके से था, ये क्या था, ये जो मास था इस पर सस्पेंड कर रहा था, लेकिन जब हमने 50 न्यूटन का फोर्स लगाया तो ये जो रस्सी था, इस रस्सी का शेप अब कुछ ऐसा हो गया है, ठीक है, इस तरीके से हो गया है और ये 50 न्यूटन का फोर्स लग रहा है। अब देखो थोड़ी देर पहले जब हम इसमें 50 न्यूटन का फोर्स लगा रहे थे तो ये पॉइंट क्या कर रहा था, मूव कर रहा था, लेकिन थोड़ी देर के बाद जो है अब इस पॉइंट ने मूव करना बंद कर दिया है। इसका मतलब ये है कि ये पॉइंट जो है अब equilibrium स्टेट में आ गया है। Equilibrium स्टेट का मतलब ये होता है कि आप किसी पॉइंट पे फोर्स लगा रहे हो और वो पॉइंट मूव नहीं कर रहा है। देखो स्टार्टिंग में तो ये मूव कर रहा था ये पॉइंट, तभी तो इसका शेप ऐसा हो गया, लेकिन अब फाइनली इसने मूव करना बंद कर दिया, यानी कि अब ये जो है equilibrium स्टेट में आ गया। देखो आगे क्वेश्चन में क्या लिखा है, what is the angle the rope makes with the vertical in equilibrium लिखा है ना यहाँ पे। तो देखो what is the angle, uh, the rope makes with the vertical. देखो यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन है, ये जो वर्टिकल लाइन है, इस वर्टिकल लाइन के साथ ये रोप कितना एंगल बना रही है, इस थीटा एंगल को मुझे फाइंड करना है, ठीक है। ये फिगर आपको गिवन है, ये थीटा एंगल आपको कैलकुलेट करना है। इन equilibrium भी लिखा है। Equilibrium का मतलब यह है कि ये जो 50 न्यूटन का फोर्स लगा, इस फोर्स की वजह से ये रस्सी कुछ इस शेप में आ गई है, लेकिन अब ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है ना, ये पॉइंट अब मूव नहीं कर रहा है, इसी को equilibrium बोला जाता है। मतलब अब ये जो है बैलेंस्ड स्टेट में है। अब देखो सबसे पहले अगर हम रस्सी के इस पॉइंट पे कुछ फोर्स लगा रहे हैं तो इस पॉइंट पे जो है ना 3 फोर्स लग रही होंगी, टोटल 3 फोर्स लग रही होंगी। एक फोर्स तो ये 50 न्यूटन की हो गई जो अप्लाई की जा रही है, लेकिन एक ये टेंशन फोर्स भी है जो स्ट्रिंग पे लग रही है, ठीक है। किसी भी रस्सी पे जो फोर्स होती है उसे टेंशन फोर्स बोला जाता है, ये तो आपको पता ही होगा। अब देखो अगर आप रस्सी को किसी फोर्स से खींचोगे तो वो रस्सी पे भी, रस्सी क्या होती है, स्ट्रेच होती है, तो स्ट्रेच होने की वजह से उस पर भी एक टेंशन फोर्स क्रिएट होती है। तो इस टेंशन फोर्स को ये टी वन टेंशन फोर्स है और ये वाली टेंशन फोर्स क्या है, टी टू टेंशन फोर्स है। अब देखो यहाँ पे ये ब्लॉक है, तो सबसे पहले ये जो ब्लॉक है, ये ब्लॉक क्या कर रहा होगा, वर्टिकली डाउनवर्ड एक एम जी फोर्स लगा रहा होगा।
अब देखो इस एम जी फोर्स को हमें कैलकुलेट करना है, ये एम जी फोर्स है कितनी। तो देखो यहाँ पे इसका जो मास दे रखा है, एम जी को यहाँ पे कैलकुलेट कर देते हैं। इसका जो मास दे रखा है सिक्स दे रखा है, और जी का वैल्यू कितना दे रखा है टेन दे रखा है, तो सिक्स इंटू टेन कितना हो जाएगा सिक्सटी न्यूटन। यानी कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में सिक्सटी न्यूटन का फोर्स लग रहा है। ये एम जी कितना है सिक्सटी न्यूटन के बराबर है। ओके, अब देखो आगे क्या करना है हमें। अब देखो यहाँ पे मेरे पास ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट पे तीन फोर्सेस लग रही हैं। एक ये फिफ्टी न्यूटन का फोर्स लग रहा है, एक ये टेंशन फोर्स टी वन लग रही है, एक टेंशन फोर्स टी टू लग रही है। अगर किसी भी पॉइंट पे तीन फोर्सेस लग रही हैं और वो पॉइंट equilibrium स्टेट में है तो हम यहाँ पे LAMIS THEOREM अप्लाई करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम LAMIS THEOREM अप्लाई कर सकते हैं। तो according to LAMIS THEOREM, according to LAMIS THEOREM, देखो LAMIS THEOREM का फॉर्मूला क्या होता है। देखो जैसे ये वाला जो, जैसे ये 50 न्यूटन का फोर्स है, चलो मैंने इस 50 न्यूटन के फोर्स को एफ वन नाम दे दिया है, ये आपका 50 न्यूटन है। अब देखो ये जो टेंशन फोर्स है ना, ये टी टू, ये टी टू कितना होगा, सबसे पहले ये जो टी टू होगा आपका, ये इस 60 न्यूटन के बराबर होगा। देखो ये ब्लॉक क्या कर रहा है, 60 न्यूटन का फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगा रहा है, तो इस फोर्स को कौन फील कर रहा होगा, ये वाला पॉइंट फील कर रहा होगा। ये वाला पॉइंट जो है 60 न्यूटन से नीचे की तरफ खींच रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे टेंशन कितनी आ रही होगी, इस 60 न्यूटन के ही बराबर आ रही होगी। ये भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ये भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो टी टू किसके बराबर होगा, इस 60 न्यूटन के बराबर होगा। तो टी टू कितना हो गया आपका 60 न्यूटन। अरे जो टी वन है, टी वन हमें नहीं पता, टी वन तो हमें नहीं पता, लेकिन मुझे यहाँ पे क्वेश्चन में फाइंड क्या करना है, ये थीटा फाइंड करना है। देखो यहाँ पे पूछा ना what is the angle the rope makes with the vertical, ये जो रोप है इस वर्टिकल के साथ कितना एंगल बना रही है वो थीटा मुझे फाइंड करना है। तो देखो यहाँ पे इस पॉइंट पे तीन फोर्सेस लग रही हैं और ये equilibrium स्टेट पे है, तो आप यहाँ पे इक्विल-, यहाँ पे जो है आप LAMIS THEOREM अप्लाई कर सकते हो। LAMIS THEOREM कैसे अप्लाई की जाती है देखो मैं बताता हूँ आपको। सबसे पहले यहाँ पे देखो जैसे ये tenth T, T two force है ना, तो यहाँ पे टी टू लिखिए, यहाँ पे टी वन लिखिए, ये थ्री फोर्सेस है ना ये, और यहाँ पे ये F one, F one T two T one forces हैं, तो यहाँ पे डिवाइडेड बाय, अब देखो ये टी टू है ना, तो देखो टी टू फोर्स ये है आपकी टी टू फोर्स, अब ये अदर टू फोर्सेस ये हैं आपकी अदर टू फोर्सेस, तो इन अदर टू फोर्सेस में कितना एंगल बन रहा होगा, देखो ये आपका 90 डिग्री का एंगल है और ये टोटल जो एंगल बन रहा होगा 90 प्लस थीटा एंगल बन रहा होगा। यहाँ पे ये जो अदर टू फोर्सेज हैं आपकी, ये 50 न्यूटन की फोर्स और ये टी वन फोर्स, इनमें जो एंगल बन रहा होगा वो 90 प्लस थीटा का एंगल बन रहा होगा यहाँ पे। तो बस यहाँ पे आपको 90 प्लस थीटा लिखना है, यहाँ पे साइन लिखना है, ठीक है। ये LAMIS THEOREM का फॉर्मूला है। अब देखो ये टी वन है, टी वन के यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, यहाँ पे आपको साइन लिखना है और यहाँ पे कुछ एंगल आएगा, तो वो एंगल कितना आएगा, देखो ये टी वन फोर्स है ना, तो ये टी वन टेंशन फोर्स ये है, तो इसकी अदर टू फोर्सेस ये वाली है, तो इन अदर टू फोर्सेस में कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो यहाँ पे साइन 90 डिग्री आ जाएगा। अब ये एफ वन है, तो यहाँ पे आप साइन लिखिए। अब देखो यहाँ पे कितना एंगल आएगा, ये एफ वन है ना, तो देखो एफ वन फोर्स आपकी ये वाली है, ये 50 न्यूटन आपकी एफ वन है, तो देखो ये वाली फोर्स, ये अदर टू फोर्स ये वाली है, तो मुझे यहाँ पे का एंगल फाइंड करना है कि और उसे यहाँ पे पुट करना है। तो ये एंगल कितना हो जाएगा, देखो ये जो लाइन है ये 180 डिग्री की लाइन है, तो ये 180 माइनस थीटा कितना हो जाएगा, ये वाला एंगल मुझे मिल जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा 180 माइनस थीटा। ओके, अब देखो इसे आगे सॉल्व करते हैं, T two is equal to T two upon sorry sine ninety plus theta कितना होता है आपका, कॉस थीटा होता है। यहाँ पे आ जाएगा कॉस थीटा, यहाँ पे साइन 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, और ये कितना हो जाएगा आपका F one divided by sine one eighty minus theta कितना होता है आपका, साइन थीटा ही होता है। ठीक है, क्लास टेंथ में ये फॉर्मूले पढ़े होंगे आपने। अब देखो इसे आगे कैसे सॉल्व करते हैं, देखो मेरे मुझे ये थीटा कैलकुलेट करना है, तो यहाँ पे भी थीटा है, यहाँ पे भी थीटा है, तो इन दोनों इक्वेशन का यूज कीजिए, इन्हें इक्वेट कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने T two divided by cos theta is equal to F one divided by sine theta लिख दिया। अब देखो टी टू कितना दे रखा है आपको, टी टू यहाँ पे सिक्सटी न्यूटन दे रखा है, यहाँ पुट कीजिए, ये कॉस थीटा यहाँ पे आ जाएगा। एफ वन कितना दे रखा है, फिफ्टी न्यूटन, इसे यहाँ पुट कीजिए, डिवाइडेड बाय साइन थीटा। अब देखो साइन थीटा को इधर भेज दीजिए, ये sine theta divided by cos theta हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका फिफ्टी डिवाइडेड बाय सिक्सटी। तो sine theta upon cos theta कितना होता है आपका, टेन थीटा होता है। ठीक है, तो ये कट गया आपका, तो ये आ गया आपका फाइव अपॉन सिक्स। तो फाइनली आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, theta is equal to tan inverse five upon six, यहाँ पे इनवर्स आएगा, ठीक है, tan inverse five upon six. तो ये आपका आंसर है। लेकिन अगर आपको एग्जाम में टेन का टेबल गिवन है, ये वाला टेन का टेन थीटा फाइंड करने के लिए अगर आपको टेबल गिवन हो रखा है तो आप उसकी हेल्प से भी ये थीटा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। तो फाइनली ये जो थीटा आ जाता है आपका 40 डिग्री, इसका आंसर आता है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है। ओके।